क्यू एन ए शुरू करने से पहले बाजार की कुछ बात करते हैं। अगर आप बाजार को देखोगे तो बाजार अब कुछ नहीं कर रहा, वो सिर्फ और सिर्फ कंसोलिडेट हो रहा है। बिकॉज यहाँ पे जिन्होंने प्रधानमंत्री बनना था वो प्रधानमंत्री बन चुके हैं, जिनको जो सी डेजिग्नेशन असाइन होनी थी उनको वो डेजिग्नेशन असाइन हो चुकी है और अब बाजार ठहरेगा और सोचेगा भाई व्हाट नेक्स्ट. और व्हाट नेक्स्ट आने वाले हैं हमारी कंपनीज के रिजल्ट, बिकॉज क्यू वन ऑलमोस्ट होने वाला है हमारा खत्म। तो बेसिकली अब होने क्या वाला है बाजार के अंदर? बाजार के अंदर सिर्फ और सिर्फ वो कंपनी सस्टेन करेंगी ऑल टाइम हाई के आसपास और यहाँ से भी ब्रेकआउट देंगी जो अच्छे वैल्यूएशन के आसपास हैं, जिनके रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं, जिनकी ग्रोथ ट्रेजेक्टरी यहाँ से एक्सपेंसिव हो सकती है और यहाँ से और भी ऊपर जा सकती है। इसी के साथ साथ यहाँ पे ईपीएस ग्रोथ के ऑप्शंस है और इसी के साथ साथ पीई एक्सपेंशन का ग्रोथ है। इसके साथ साथ जो एफआईआई है वो भी स्लोली स्टेडीली इंडियन मार्केट में वापस आएंगे। क्यों? क्योंकि अब उन्हें एक स्टेबल सरकार देखने को मिल रही है, वही सरकार कंटिन्यू कर रही है जो कि पहले कर रही थी। तो मेरे हिसाब से इस समय पर सिर्फ और सिर्फ अच्छे सेगमेंट के अंदर इन्वेस्ट करना, अच्छे सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्ट करना। यहाँ पे कोई भी बल्क बाइंग अपॉर्चुनिटी पर्सनली मैं मानूं तो नहीं है, अगर मैं ब्रॉड लेवल की बात करूं बाजार के अंदर। बट अगर आप सेगमेंट्स वाइज देखोगे तो सेगमेंट वाइज आज भी अपॉर्चुनिटी दिखती है। जैसे फाइनेंस सेगमेंट आज भी अच्छा है, कंज्यूमर आज भी अच्छा है, एफएमसीजी आज भी अच्छा है। ये कुछ ऐसे सेगमेंट है जो इस समय पे अंडर वैल्यूड दिख रहे हैं। तो अगर आप सेक्टोरल इन्वेस्टिंग करना चाहते हो जो कि एक हाई रिस्क इन्वेस्टिंग होती है, यहाँ पे हाई रिवॉर्ड भी आपको काफी आसानी से मिल सकते हैं। और यह जब Market bull रन में होती है ना, तो आप या तो नॉर्मल पैसा कमा सकते हो या ज्यादा रिस्क लेकर के थोड़ा ज्यादा रिटर्न कमा सकते हो। ये इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है। पर्सनली मेरी बात करोगे तो भाई मैं सेक्टोरल इन्वेस्टिंग के लिए इस समय पे थोड़ा ज़्यादा लीन डाउन हूँ। मैंने small cap में बहुत पैसा डाला था, वहाँ पे एक अच्छा पैसा बना, इसी के साथ साथ mid cap में भी डाला था। Now I am more bullish in sectors, ना कि मैं ब्रॉडर मार्केट की साइड जाऊंगा। मैं ये मान लेता हूँ कि भाई निफ्टी यहाँ से लेट सपोज डबल भी हो गया तो मेरे पास ऐसे कौन से सेक्टर्स हैं जो यहाँ से डबल या उससे ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो कर सकते हैं, जो अच्छे वैल्यूएशन के आसपास मिल रहे हैं। मैं पर्सनली वहाँ पे पैसा डालता हूँ ताकि मेरे को जो रिटर्न है वो हाई मिले। और पर्सनली मेरा ये मानना है कि जो ज़्यादातर लोगों ने पैसा बनाया है इस समय पे, वो कॉन्सेंट्रेशन बेट लेकर के बनाए हैं। जो कहते हैं सेफ इन्वेस्टिंग करो, डाइवर्सिफाई इन्वेस्टिंग करो, ये बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा है। पर्सनली ये मैं मानता हूँ कि बिगिनर्स को ऐसा ही करना चाहिए। बट अगर आप थोड़े से इंटरमीडिएट हो या एडवांस हो चुके हो, आपको साल दो साल हो चुके हैं बाजार में आए हुए, बाजार को आपने भांप लिया है, थोड़ा अच्छे से बाजार समझते हो, तो आप sectoral investing side slowly steadily move कर सकते हो, बिकॉज वहां पे मैक्सिमम पैसे बनेंगे। अब यहाँ पे बहुत सारे कमेंट आ सकते हैं, तो भाई हर किसी के लिए अलग इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी काम करती है। बिगिनर हो आप तो सिंपली अपनी एसआईपी करते रहो, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़े से एडवांस हो, थोड़ा ज्यादा रिस्क ले सकते हो, तो सेक्टर इन्वेस्टिंग मेरे हिसाब से, सेक्टोरल इन्वेस्टिंग मेरे हिसाब से इस समय पे काफी अच्छा काम करेगी और कुछ पर्टिकुलर सेक्टर होंगे जो यहाँ से आपको ग्रो करते हुए दिखने वाले हैं। अब डायरेक्टली चलते हैं क्यू एन ए की साइड। पहला जो क्वेश्चन है वो काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इसको अगर मैंने आपको दिखा दिया तो ये कंट्रोवर्सी हो जाएगी, बिकॉज यहाँ पे एक यूट्यूबर का नाम है और मेरे से तो बड़ा ही है वो पर्सनली, अभी के लिए तो एटलीस्ट बड़ा ही है। तो ये कह रहे हैं, इसने बोला है कि भाई Opportinuity fund बकवास होता है, इसके अंदर पैसा डालने से कुछ नहीं होने वाला, तीन साल के अंदर पहली बार अपॉर्चुनिटी मिली थी, इतना पैसा बना के क्या करोगे, सिर्फ और सिर्फ सिंपल इन्वेस्टिंग की होते तो भी पैसे बन जाते। सो बहुत बड़ा कमेंट है, तो मैं इसको इतने पे ही कवर करना चाहूंगा। देखो यार, मैं आपको चार्ट पे ले जाकर के प्रूव कर सकता हूँ ये चीज़, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा हर किसी की इन्वेस्टिंग थीसिस अलग होती है। मैं नहीं कहता कि सामने वाला जो बंदा कह रहा है वो गलत कह रहा है। देखो बहुत अच्छी बात है, देखो वॉरेन बफे वॉरेन बफे सर थे, उन्होंने अपने तरीके से इन्वेस्ट किया, राकेश झुनझुनवाला जी थे, उन्होंने अपने तरीके से इन्वेस्ट किया, चार्ली मंगर है, उन्होंने अपने तरीके से इन्वेस्ट किया। तो आप ये समझो वैरायटी ऑफ इन्वेस्टर्स हैं, वैरायटी ऑफ थॉट प्रोसेस है, आपके लिए कौन सा काम करेगा मेरे ख्याल से वो एक अच्छा ऑप्शन है। ये सही कह रहा है, वो गलत कह रहा है, मैं इसमें नहीं पढ़ना चाहता, ये बच्चों वाले काम है। बिकॉज मैंने वो चैनल देखा जो आपने बोला, मेरे हिसाब से ना काम पे फोकस करना चाहिए इंसान को, सिखाने पे फोकस करना चाहिए, जितना आता है खुद को सीखने पे फोकस करना चाहिए। रही बात Opportinuity fund वाली, तो मैं वहाँ पे क्लैरिटी नहीं देना चाहता, बट फिर भी मैं दे देता हूँ आपको। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि बाजार कैसे काम करता है। बाजार 60 to 70% of the time consolidation में चलता है, ये मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा। सेकंड चीज, जब बाजार बुल रन के अंदर होता है तो पैसा आप कहीं भी डालो आपका पैसा बनेगा। लोग बोलेंगे पूरा पैसा इन्वेस्टेड करो, लमसम करो, मत करो, नॉनसेंस चीजें ये कोई फर्क नहीं पड़ता। बुल रन में तो आपका पैसा बनेगा। दूसरी चीज, बेयर मार्केट की भी बात करेंगे, वहां पे कोई भी इंसान आ जाए सबका पैसा जाता है, मैं हूँ, दुनिया का कोई भी इंसान है, ये क्लियर है। क्यों? या तो वहां पे आप शॉर्ट सेलिंग करना शुरू कर दो, ठीक है, कि बाजार के अगेंस्ट जाकर के आपने शॉर्ट सेल कर दिया कि भाई नेक्स्ट बाजार के अंदर यहाँ पे गिरावट होगी, जैसे अदानी के केस के अंदर किया था, ठीक है। तो ये चीज हम किसी और वीडियो में देखेंगे। यूट्यूब के जो दूसरा चैनल है मेरा, उसके ऊपर मैं ये पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला हूँ, तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। अब बात करते हैं पहले Opportinuity fund पे कि बेसिकली फायदे क्या हैं उसके। सबसे पहले आप मेरी स्क्रीन पे चलो, निफ्टी फिफ्टी का चार्ट खोला हुआ है मैंने, तो यहाँ पे जरूर देखना। इसके बाद मैं आपको और भी नई चीज सिखाता हूँ आज की वीडियो के अंदर ही, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये देखो ट्रेंड लाइन, ट्रेंड लाइन अगर आप देखोगे तो भाई एक सिंपल सी ट्रेंड लाइन बन रही थी यहाँ पे, ठीक है, ये आगे भी जाते हुए दिखेगी। इसी को अगर आप रेजिस्टेंट के साथ सपोर्ट, इसी के साथ साथ अगर आप रेजिस्टेंट क्रिएट करते हो तो भाई ये आपको एक सिंपल सा बेसिक सा रेजिस्टेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर किसी के पास थोड़ा सा पैसा है, थोड़ा सा कैश पोजीशन है, तो वो क्या कर सकता है? कर सकता है, बता रहा हूँ मैं, कर सकता है, करेगा नहीं करेगा वो उसकी कॉल है, वो डिपेंड करता है मार्केट को कितने अच्छे से समझता है, वो कितना टाइम देता है। वो सिंपल ही क्या कर सकता है, वो उठा करके यहाँ पे खरीदेगा। यहाँ पे देखो चार परसेंट का गेन है, ठीक है, चार परसेंट का ये दिख रहा है आपको चार परसेंट, यहाँ पे आप करके वो बेच सकता है। आप कोई बोलेंगे यार market all time high all time bottom कोई नहीं गेस कर पाता है, ट्रेंड लाइन कर पाती है भाई बेसिकली, ठीक है। बट फिर भी देख लेते हैं, मैं मान लेता हूँ यहाँ नहीं बेचा, यहाँ बेच दिया उसने, ठीक है। मैं कह रहा हूँ आपको छह परसेंट के मिलने थे, पांच परसेंट के मिल गए। सेम चीज हुई जब बाजार इस साइड से नीचे गया, इसके बाद नीचे गया, यहाँ पर टच किया, सेम चीज। अगर आप एक रेजिस्टेंट खींच पाओगे ना तो यहाँ से आपको समझ आ जाएगा कि भाई चलो ठीक है, जो बाजार है ये मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ से गिरेगा और यहाँ पे आकर के खरीदेगा, मतलब बाईस हजार तीन सौ के आसपास आकर के ये एक सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। ये बेसिक बेसिक एनालिसिस है जो कोई भी कर सकता है। तो ये तो होगी भाई पांच परसेंट का गेन। आप बोलोगे भाई पांच परसेंट ही, आप ये समझो भाई पहली चीज एक साल के अंदर कितनी बार पांच परसेंट आपने बनाए होंगे, ठीक है। मैं कह रहा हूँ पांच नहीं बनाए होंगे, तीन परसेंट बनाए होंगे, तीन परसेंट तो बना सकते हो ना। सेफेस्ट इन्वेस्टिंग की बात कर रहा हूँ, तीन परसेंट अगर आपने तीन चार महीने के अंदर तीन तीन बार बना दिए, दस बारह के रिटर्न आपके छह महीने के अंदर निकल गए, और छह महीने के अंदर अगर आप दस बारह निकाल रहे हो तो भाई ईयरली एवरेज आता है आपका बीस परसेंट का रिटर्न। तो पहली चीज हो गई ये। ये कैसे करोगे? पोर्टफोलियो अलग-अलग तरीके होते हैं पोर्टफोलियो बनाने के, जैसे एक होता है Long Term पोर्टफोलियो, एक होता है शॉर्ट टर्म पोर्टफोलियो।
एक होता है सैटेलाइट वे ऑफ इन्वेस्टिंग, ठीक है। तो इन्वेस्टिंग के तरीके हैं। अब यार Long Term Long Term करते रहोगे तो कोई फायदा नहीं है। Long Term मतलब हर किसी का अलग तरीका है, ठीक है। मेरे को तो भाई जहाँ पैसा बनता है मैं वो तरीका बनाने की कोशिश करता हूँ, इसमें मुझे नहीं लगता कोई गलत है। अगर आपको लगता है तो भाई इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब तो ये आ गई बात बुल रन की। अब जो मैं आपको चार्ट दिखाने वाला हूँ ना, यहाँ पे सारे लोग भगे थे, जितने भी अभी नए लोग आए हुए हैं ना, यहाँ पे किसी का पैसा नहीं बना था, ठीक है। सब रो रहे थे इस समय पे। ये कौन सा टाइम है भाई, ये वाला टाइम मैं दिखाता हूँ आपको भाई, ये वाला टाइम है हमारा, ये वाला टाइम है भाई हमारा कोविड वाला, ठीक है। अब देखो कोविड में क्या हुआ था, कोविड में अगर किसी भी बंदे ने खरीद लिया था यहाँ पे पैसा, ठीक है, यहाँ पे जब उसने इन्वेस्ट किया था तो उसने कितने पैसे बनाए होंगे, लेट सपोज कितने पैसे बनाए होंगे भाई लास्ट चार साल के अंदर, यहाँ तक के उठा लेते हैं हम, कहाँ तक की बात हो रही है, ये बात हो रही है भाई 2021 से लेकर के 2023 जब तक मार्केट नहीं चली है, तो करीब करीब तीन साल, तीन साल के अंदर कितने पैसे बने आपके, आपके बने सिर्फ और सिर्फ 29% के रिटर्न। वो जो एक दो महीने की बात करते हैं ना भाई, दो साल के अंदर, तीन साल के अंदर तीन बार मार्केट गिरी थी, अरे भाई बाजार कितना देखा है आपने। अब ये बताओ, यहाँ पे आप आए, यहाँ पे आपने खरीदा और यहाँ पे आपके आपने सिंपली बेच दिया, तीस परसेंट का रिटर्न है। बेसिक इन्वेस्टिंग की बात करते हैं यहाँ पे हम, ठीक है। ये तीस परसेंट के रिटर्न आपको ओवरऑल पोर्टफोलियो पे मिले होंगे अगर आपने इन्वेस्ट किया होगा। लेकिन अब इंटरेस्टिंग चीज मैं मान लेता हूँ आपने सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट के लिए यहाँ पे इन्वेस्ट किया, नाइन्टी परसेंट मार्केट के अंदर पैसा लगा हुआ है आपका। तो सबसे पहली चीज नाइन्टी परसेंट पैसे ने आपके ट्वेंटी एट परसेंट के रिटर्न बनाए। दूसरी चीज अब आप यहाँ पर देखो, दूसरी चीज यहाँ पे ये है कि पहले पहला वाला पैसा आपका यहाँ बनेगा सी, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑल टाइम हाई हिट करने पे अठारह परसेंट के रिटर्न। मैं ये मानता हूँ all time high all time low कोई जज नहीं कर पाया, मैं यहाँ पे मान लेता हूँ बारह परसेंट के रिटर्न, ठीक है। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। फिर बाजार नीचे गिरता है, फिर बाजार नीचे गिरता है और उसके बाद जब बाजार यहाँ पे आता है, ठीक है, उसके बाद अगर आप पैसे डालते हो सिर्फ और सिर्फ, तो आपके कितने रिटर्न बनते हैं, तो आपके भाई चौदह परसेंट के रिटर्न बनते हैं। मैं कहता हूँ चौदह नहीं, आप आधे मान लो, सात परसेंट के रिटर्न मान लो, चलो ठीक है। बाजार फिर नीचे गिरता है, फिर आप बाजार के अंदर यहाँ पे आसपास पैसा डालते हो, फिर बाजार ऊपर तक चला जाता है, ठीक है। कितने परसेंट के रिटर्न बने? अठारह परसेंट के। मैं कहता हूँ भाई अठारह छोड़ो, आप आधे मान लो, नौ परसेंट के रिटर्न। तो भाई ये इतने छोटे छोटे रिटर्न करके आप कितना पैसा बनाओगे? आपको क्या लगता है? आप ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक के रिटर्न बना सकते हो। और ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज जो बाजार है sixty to seventy percent of the time सिर्फ कंसोलिडेशन में चलता है और Long Term investing इसी वजह से फेल होती है ज्यादातर लोगों की, बिकॉज वो ये कॉन्सेप्ट्स नहीं समझते हैं। वो सोचते हैं कि लास्ट तीन चार साल पांच साल के अंदर जो पैसा बना है उसी तरीके से बनता रहेगा। बाजार ऐसा चला ही नहीं भाई कभी, ये पहली बार है बाजार के लिए। अब आप उससे जाकर के पूछना जिसका आपने कमेंट मेरे को दिया था कि भाई आपने कितना टाइम तक इन्वेस्ट किया पैसे बाजार के अंदर और कंसोलिडेशन वाली मार्केट के अंदर भाई पैसे कैसे कमाते हो आप, ठीक है। उनसे जाकर के ये पूछना, वो मुझे पता है आंसर देंगे Long Term. मैं आपको Long Term की भी कहानी सुना देता हूँ। देखो भाई 2005 2013, ठीक है भाई, 2005 से 2013 का डेटा देख रहे हैं हम। मैं मानता हूँ आपने यहाँ खरीदा ऑल टाइम लो के आसपास, ठीक है। यहाँ से आपका पैसा बना है 63% कितने दिनों में, सिर्फ और सिर्फ दो साल के अंदर 63% का रिटर्न। अभी जो 63% का रिटर्न है ना, अब आप इसको आगे तक देखो कहाँ तक जाते हैं ये रिटर्न। अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे, अगर आप प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो मोटे मोटे तौर पे आप ये देखो कहाँ से दो 2006 से लेकर के 2016, अब देख पा रहे हो ना मार्च यहाँ पे 2006 कहाँ पे था भाई, 2006 ये रहा, 2016, 2016 तक कितने पैसे बनते हैं मेरे भाई, 78.12%। क्यों बनते हैं 78.12%? क्योंकि मेरे भाई यहाँ पे बाजार ऑल टाइम हाई पे गया था। जब बाजार गिरा तो फिर बाजार यहाँ तक गिरा, फिर बाजार ने रिकवरी करी, फिर बाजार, अब मान लो भाई बाजार गिर गया, बाजार ने रिकवरी करी नहीं करी वो अलग चीज है, ठीक है। अब ये समझो जब बाजार चढ़ रहा है तो बाजार गिरेगा, बाजार गिरता है, बाजार गिरता है। ये जो चार्ट आपको छोटे-छोटे से दिख रहे हैं, यहाँ पे बाजार ने बहुत लंबा टाइम लिया है। मैंने बोला भाई आपने बहुत अच्छे तरीके से इन्वेस्ट किया, यहाँ भी इन्वेस्ट कर दिया, यहाँ भी इन्वेस्ट कर दिया, और आप यहाँ से यहाँ तक के रिटर्न देख लो मेरे भाई। 2009 से लेकर के 2015 कितने रिटर्न बने हैं, 59% के रिटर्न है मेरे भाई, 59% के रिटर्न 2009 से लेकर के 2015 तक। तो अब मेरे से एक सिंपल सी बात बताओ, मैंने इतनी कहानी जो गढ़ दी, सफाई तो देनी नहीं थी मुझे, बट फिर भी शायद मैंने दे दी काफी हद तक। निफ्टी की बात करी है मैंने। अब एक बात बताओ, ये जो इसके बीच में जो चार्ट में छोटे-छोटे डिप दिख रहे हैं ना आपको, अभी छोटे दिख रहे हैं, जो उस टाइम पे बहुत बड़े डिप हुआ करते थे, जो ये छोटे-छोटे बड़े-बड़े डिप दिख रहे हैं ना, इसमें पैसा बनाना गेम है। पैसा बनाना बुल रन में गेम नहीं है। बुल रन में तो कोई नूब इंसान भी पैसा बना लेता है, और यही एक मेजर दिक्कत है इन्वेस्टर्स की। वो सोचते हैं लास्ट 2 3 4 साल में पैसा बन गया तो भाई बनता चला जाएगा। नहीं, बाजार पैसा छीन लेता है वापस। तो पैसा जब छीनता है तो पैसा बनता कैसे? पैसा बनता है अलग-अलग स्ट्रैटेजीज से। तो कोई भी स्ट्रैटेजीज गलत नहीं होती। जो सम, जो सामने आकर के कोई भी बोल देता है स्ट्रैटेजी गलत है, भाई आपने इन्वेस्ट नहीं किया, आपको आता नहीं, ये बोलो ये ठीक है वो ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मुझे भी बहुत सारी चीजें नहीं आती, स्ट्रैटेजी गलत है, ये ऐसा है वैसा है। क्रिटिसाइज करना आसान है यार, सीखो, समझो, बाजार को समझो, जितना देखा उस हिसाब से समझ पाओगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं भी नहीं हूँ, मेरे से ही बड़े लोग बैठे हैं, उसमें कोई दिक्कत बात, बा, उससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं आके उनको क्रिटिसाइज नहीं करूंगा, मैं उनसे सीखूंगा, और अगर मैंने सीखा तो मैं उसकी रिस्पेक्ट भी करूंगा, बट क्रिटिसाइज से व्यूज लेने का कोई फायदा नहीं है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत लंबा ज्ञान दे दिया मैंने इस पे। तो ये साहनी जी का कमेंट आ रहा है, तो काफी सही तारीफ कर रहे हैं, so thank you so much sir. ये कह रहे हैं बेसिकली कि मैंने अपने पोर्टफोलियो के अंदर 2 से 3 साल के लिए 50% सुंदरम फाइनेंशियल्स के अंदर डाल दिया है, तो क्या सही रहेगा अभिषेक भाई? भाई देखो, मैं अपने दिल से बताऊंगा, मैं आपको कोई भी फालतू का ज्ञान नहीं दूंगा। मैंने अपने ओवरऑल पोर्टफोलियो का 74% फाइनेंस एंड सर्विसेज सेगमेंट में डाला है। डेफिनेटली वहाँ पे स्टॉक्स ज़्यादा हैं, mutual fund में थोड़ा कम पैसा है मेरा, बिकॉज मुझे अब स्टॉक समझ आते हैं तो इसी वजह से। लेकिन मेरा overall portfolio up to 60-70% finance and services के अंदर है। तो अगर फाइनेंस एंड सर्विसेज चला तो आप और मैं दोनों मिलकर पैसा कमाएंगे, और इतना पैसा कमाएंगे कि बाकी के लोग देखेंगे ऑलमोस्ट डबल हो जाएगा हमारा पोर्टफोलियो। नहीं कमाएंगे तो भाई दोनों डूबेंगे। मेरे हिसाब से ऐसा नहीं होगा, ये मैं मजाक कर रहा हूँ। डूबने का तो ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, कोई चांस नहीं है। क्यों चांस नहीं है? क्योंकि बाजार अच्छे मूड के अंदर है, कोई बहुत ही घटिया न्यूज़ हो या बहुत ही बुरी न्यूज़ ना आ जाए तो दिक्कत है। अदरवाइज मुझे लगता है ये यहाँ से एटलीस्ट डबल होगा banking and finance services next 2 से 3 साल के लिए, और मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ इसके ऊपर। तो मेरे हिसाब से अगर आप भी करो तो मुझे पर्सनली नहीं लगता कोई दिक्कत है। हिमालयन स्टैलिन का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं भाई 4 इंडेक्स फंड के अंदर Long Term के लिए इन्वेस्ट किया है मैंने। पहला है मोतीलाल माइक्रो कैप इंडेक्स, Nippon India 250 small cap index, Nippon India mid cap 150 index, ICICI Nifty 50 200 index. Minimum 15 साल के लिए रिटायरमेंट कॉर्पस बना रहा हूँ, 4 लाख Opportinuity fund रखा है Market Crash में इन्वेस्ट करने के लिए। तो सर देखिए, अगर आप 15 साल के लिए आए हो तो 15 साल के लिए आए हो तो मैं सिंपली बता दूँ आपको, 50% पैसा गिर गया, डरना मत, पहली चीज़ होगी। दूसरी चीज़ 50% अगर पैसा गिर गया तो वहाँ पे दबा करके इन्वेस्ट करना। ये दो चीज़ें अगर आपके साथ क्लियर हैं तो आप डेफिनेटली यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। सेकंड चीज़ जो आपने मेरे से बोली कि 4 लाख रुपए Opportinuity fund के अंदर रखा हुआ है, तो क्यों रखा है भाई? देखो, जो Opportinuity fund होते हैं ना, वो अपॉर्चुनिटीज के लिए होते हैं, ठीक है। अब मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोगों को ये समझ आया या नहीं आया मुझे नहीं पता। Opportinuity fund के अंदर आपने लेट सपोज 10% अपना पैसा रखा हुआ है, ठीक है। अब जो बाजार आ रहा है, जहाँ पे कंफ्यूजन है बाजार के अंदर, ये 2 4 5% गिरेगा, जब आप वो 2 4 5% गिरे वहां पे पैसा डालो। इंडेक्स फंड की बात हो रही है, Nifty 50, Nifty small cap 250 इसमें यहाँ पे पैसा डालो, 2 4 5% बढ़ेगा, ये ओवरऑल चीज हो जाएगी आपके 2 से 3 महीने में आपके 5-7% रिटर्न बन गए। सेम चीज अगली बार दोबारा होगी, आपके 5-7% रिटर्न बन गए, क्योंकि बाजार ऐसे चलता है, consolidation 60% of the time के अंदर बाजार के अंदर हो रही है, और बाजार जो मैक्सिमम रिटर्न देता है 1 से 2 महीने में आपके मैक्सिमम रिटर्न बनते हैं बाजार के अंदर, उसके बाद बाजार कंसोलिडेट करता है। यकीन नहीं होता तो भाई लास्ट 1 साल का चार्ट उठा करके देखना, एक तो चलो 1 साल तो बुलरन था, 2 साल का चार्ट उठा के देखना, आपको पता चल जाएगा कि बेसिकली बाजार काम कैसे करता है। तो भाई 4 लाख रुपए बहुत ज्यादा है आपकी, अगर कॉर्पस 40 लाख रुपए का है तो 4 लाख रुपए मेरे हिसाब से सही है, बट अगर उससे कम का है तो सिर्फ और सिर्फ 10 से 15% रखना। इससे क्या होगा, आपका अल्फा आप बना पाओगे, जल्दी जल्दी आप पैसा बना पाओगे, और ये एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होती है मेरे हिसाब से। जैसे मैंने स्टार्टिंग की वीडियो के अंदर बताया, भाई हर किसी का ऑप्शन अलग होता है। अगर आप एक बिगिनर हो तो मत करना ये चीज़, आप सिंपली एसआईपी करो। अगर आप एडवांस लेवल के बंदे हो, आपको थोड़ा बाजार समझ आता है, तो डेफिनेटली ये चीज़ कर सकते हो। प्रफुल्ल जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं सर खुद का 10,000 का एसआईपी क्या है, quant value fund, quant mid cap fund में, एंड जो घर का रेंट आता है उसको पापा का हिसाब देना होता है एंड ऑफ द ईयर, तो जेएम फ्लेक्सी कैप के अंदर 50 की एसआईपी हो रही है, क्या सही स्ट्रेटेजी है? बिल्कुल सर, बिल्कुल सही स्ट्रेटेजी है। देखो अब प्रॉब्लम क्या आएगी ये मैं आपको बताता हूँ। देखो quant value fund, mid cap funds आपने इन्वेस्ट करे हैं, कोई इशू नहीं, आप ये कर सकते हो। सेकंड चीज रही बात कि भाई रेंट आता है और पापा को हिसाब देना पड़ेगा, तो आप ये समझो कि साल के एंड में, ठीक है, जब आपको हिसाब देना है, मार्केट गिर गई, कहाँ से दोगे हिसाब, है ना, हिसाब नहीं दे पाओगे। तो आपको ये समझना है कि भाई एक साल का व्यू है, तो एक साल के व्यू में कहाँ पैसा बनेगा आपका, एक बैलेंस पोर्टफोलियो में, यू नो बैलेंस फंड जो होती है, जैसे एचडीएफसी बैलेंस हो गया, हाइब्रिड फंड हो गया, ऐसे फंड हो गया, तो वहां डालो, फ्लेक्सी कैप में मत डालो। इक्विटी फंड्स हाई रिस्क वाले फंड्स होते हैं, ठीक है, आपको ये समझना है। तो हिसाब देना पड़ेगा आपको, तो हिसाब नहीं दे पाओगे, तो हाइब्रिड फंड में पैसा डालो, बैलेंस फंड में पैसा डालो। यहाँ पे सेफ्टी थोड़ी सी ज्यादा है कि अगर गिर भी गया तो भाई 2 4 5% में आप निकाल पाओगे, राइट। अगर ये गिर गया तो 5-10% हो जाएगा, तो हिसाब नहीं दे पाओगे, तो ये समझो। अदर देन दैट आपके दोनों फंड्स काफी ज्यादा अच्छे मेरे हिसाब से, बट हाँ ये रिस्की काम है थोड़ा सा। अगर आपके पापा समझ जाए कि हाँ भाई पैसा क्यों नहीं आया, कुछ दिक्कत है, तो फिर ठीक है, अगर ऐसा नहीं है तो फिर सोच समझ के ही इन्वेस्ट करना भाई। मुकेश जी का कमेंट है, कह रहे हैं स्मॉल कैप के अंदर 30 से 40% तक का करेक्शन कब आया था? चलो ठीक है दिखाते हैं, लेकिन जो निफ्टी 250 का डेटा वो बहुत ज्यादा पुराना नहीं है क्योंकि वो इंडेक्स रिसेंटली बना था।
तो हंड्रेड का देखते हैं, क्योंकि हंड्रेड भी सेम ही तरीके से मिमिक करता है, ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, लेकिन फिर भी आप वहाँ से अज्यूम अजम्पशन निकाल पाओगे। तो ये निफ्टी टू तो ये निफ्टी हंड्रेड का डेटा हम देख रहे हैं इस समय पे, क्योंकि टू फिफ्टी इतना ज़्यादा रिलायबल है नहीं, ज़्यादा पुराना डेटा है नहीं उसका हमारे पास। तो भाई आप ये देख लो, ठीक है, यहाँ पर अगर आप खरीदते हो, जैसे बाजार ऑल टाइम हाई के आसपास है और बाजार गिरता है, तो भाई जब कोविड आया था तो 66% गिरा था। तो अब आप बोलोगे भाई ये तो कोविड था, तो कोविड में तो इतना गिर नहीं था। चलो सर ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये है 2011 का, ठीक है, 2011 से जब इसका ऑल टाइम हाई बना, उसके बाद जो गिरावट हुई भाई तो वो 43% के आसपास हुई। चलो ठीक है, आप बोलोगे भाई ये तो 2011 थी, और पीछे चलो, और पीछे का डेटा देखोगे तो विजिबल कम है थोड़ा सा, क्योंकि भाई बहुत छोटे छोटे डॉट्स हैं। बट अगर आप यहाँ पर भी देखोगे जो डॉट है आपका, यहाँ पे जो गिरावट हुई ऑल टाइम हाई से, ये गिरावट हुई भाई मेरे ख्याल से 77% के आसपास की। तो आप ये देखो यहाँ पे जब जब पैसा बाजार ने बनाया है इन्वेस्टर्स का, स्मॉल कैप ने, तो पैसा छीना भी बहुत है, ठीक है। अब एक चीज़ और देखो यहाँ पे, जो ज़्यादातर लोग इस समय पे नहीं समझ रहे हैं, ये आई रैली यहाँ से यहाँ तक की, यहाँ से यहाँ तक की रैली आई भाई 112% की, ठीक है। कितने टाइम में आई थी? सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ साल के अंदर आई थी, 2013 से 2014 तक में 112%, जो लास्ट एक साल में हमें भी दिख रही है, ठीक है। फिर उसके बाद देखो हुआ क्या, उसके बाद यहाँ से यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में कितना टाइम लगा, ठीक है। यहाँ से 2014 से 2018 तक पहुंचने में 75% के रिटर्न बने आपके। ये ऑल टाइम हाई है, यहाँ से और यहाँ तक पहुंचने में 2014 से 4 साल लग गए। तो ये जो रैली आई थी यहाँ से यहाँ तक के एक साल में और यहाँ से यहाँ तक के, यहाँ से यहाँ तक में 4 साल में। अब यहाँ पे दो चीजें हुई थी, देखो दो चीजें कर सकते थे आप। दो चीजें क्या कर सकते थे कि जैसे ही बाजार ऑल टाइम हाई पहुंचता, फिर मैं सेम ही चीज बोलूंगा, आप बोलोगे भाई सेम ही ज्ञान दे रहे हो, बट ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बाय था, यहाँ पे सेल, यहाँ पे बाय, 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 यहाँ पे सेल। तब कितना पैसा बन रहा था इससे और सिर्फ बाय सेल के अंदर आपका ओवरऑल पैसा बन रहा था करीब करीब 15%। ये स्मॉल कैप की बात हो रही है मेरे भाई, ठीक है। तो जो कहते हैं Opportinuity fund bekar है, कंसोलिडेशन वाली मार्केट में पैसा कैसे बनाओगे, 100% पैसा अगर बाजार में लगा हुआ है तो ये जो तीन तीन चार साल साल तक पैसा नहीं बनता, कंसोलिडेशन वाली मार्केट होती है, कैसे पैसे बनाओगे? ये बेसिक की चीजें यार, बेसिक चीजें मार्केट में लगे रहे होगे आप तो आपको पता होगा, नहीं रहे होगे तो कोई बात नहीं। तो मैं आपको वापस से सेम चीज नहीं बोलना चाहूंगा, फर्स्ट कमेंट को इतना सीरियस नहीं लेते, क्योंकि जो बाजार है ना, बाजार बहुत ही ट्रिकी गेम होता है। जो पैसा बनाता है वो पैसा लेके जाता है। तो मैंने आपको ये भी दिखाया भाई बाजार गिरता तो कैसे गिरता है, बाजार ज्यादातर किस समय चार चार साल तक कंसोलिडेशन में रहता है तो कैसे रहता है। दिनेश जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं सर गेल का स्टॉक बाय करना चाहिए, अपॉर्चुनिटी है क्या? बिल्कुल भी नहीं सर, बिल्कुल। गेल, गेल, गेल में क्यों इन्वेस्ट करना, आप क्यों करना है आपको गेल में इन्वेस्ट? यार बहुत कुछ है, मतलब आप किसी में भी इन्वेस्ट कर दो यार, प्राइवेट आईटी कंपनीज में कर दो, प्राइवेट बैंक्स के अंदर कर दो, कंज्यूमर में कर दो, गेल में क्यों करना है भाई? गेल वेल में नहीं करना भाई, फंसा देगा वो आपको। जिस दिन फंस गए ना, यहाँ से गिरना शुरू हुआ, ये निकाल नहीं पाओगे आप यहाँ से भाई। गेल से दूर रहो, 2 4 10 15% के लिए मत डालो, क्योंकि फंसोगे तो फिर लंबा फंस जाओगे। क्योंकि दिक्कत क्या है ना, रिकवर नहीं होते ये स्टॉक।
ये मेजर दिक्कत है। राठेंद्र दुरई जी का कमेंट आ रहा है, क्या है सर जी मेरे डायरेक्ट स्टॉक के पोर्टफोलियो में ज़्यादा रिटर्न बन रहा है मैं mutual fund से, तो क्या अपने डायरेक्ट स्टॉक में वेटेज बढ़ा दूँ थोड़ा mutual fund से काट के? सर ये डिपेंड करता है कहाँ बन रहा है। अगर आप एक ऐसे स्टॉक्स में हो जहाँ पे रिटर्न्स बन रहे हैं because of sentiment, तो भाई फंस जाओगे। अगर वहाँ पे रिटर्न्स बन रहे हैं because of fundamental P expansion, तो आप बन सकते हो। जैसे रिसेंटली कैपलाइन पॉइंट ने 15-20% के रिटर्न दिए लास्ट 3-4-5 दिन के अंदर, ठीक है, तो वहाँ बहुत अच्छे रिटर्न बन रहे थे, बट पैसा लगा हुआ था डिसेंट लेवल का तो बन गया, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है भाई आप कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर आपका जो स्टॉक है वो फंडामेंटली स्ट्रांग है तो अपसाइड एवरेज करना एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है डाउनसाइड एवरेज से, क्योंकि डाउनसाइड एवरेज में दिक्कत होती है ना कि रिकवरी कब आएगी, तो अपसाइड एवरेज आप कर सकते हो। Mutual fund सही है, डिपेंड करता है आप करना क्या चाहते हो, आपने स्पेसिफाई नहीं किया तो यार मेरा तो ज़्यादातर पैसा डायरेक्ट स्टॉक में ही लगा होता है। Mutual fund में मैं स्विंग ज़्यादातर लेता हूँ क्योंकि सेफ होती है। सनराज जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं हेलो अभिषेक जी, हेलो सर, ये कह रहे हैं कि क्या आपको लगता है Amara Raja energy and mobility गिरने वाला जल्दी या फिर नहीं गिरने वाला? हर दिन ऊपर की साइड ही जा रहा है, तो मुझे वेट करना चाहिए या फिर खरीद लेना चाहिए? सर देखो, आपके बोलने में मैंने वो फंड वो स्टॉक ज़रूर देखा, बट उस स्टॉक के अंदर यार फंडामेंटल्स डिसेंट है। अगर आप ईपीएस ग्रोथ की बात करोगे तो है नहीं कुछ भी खास। कंपनी की सेल्स ग्रोथ 15% से ग्रो हो रही है, स्टॉक ऑल टाइम हाई के पी के आसपास पहुंच चुका है, पी एक्सपेंशन भी ऑलमोस्ट डन है इसके अंदर। तो मुझे नहीं पता आप वहाँ से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, बट पर्सनली अगर आपकी जगह मैं होता तो मैं इसको छूता भी नहीं, मैं इससे थोड़ा सा दूर ही रहता। अगर ये गिर जाता तो शायद मतलब एटलीस्ट 20% के आसपास गिर जाता तो मैं इसके अंदर फिर भी एक पल को सोचता एंट्री लेने की, बट मुझे नहीं पता ये कैसे चलेगा, ये चलता रहेगा तो चलता ही रहेगा थोड़ी देर के अंदर। बट पर्सनली हो गया यार, इसके अंदर क्या ही बनाओगे आप, ऑल टाइम हाई के आसपास है, ऑल टाइम हाई के पी के आसपास है, सेंटीमेंट अच्छे हैं ठीक है, बट इनमें बहुत बड़ा पैसा नहीं बनता, इनमें ठीक ठाक पैसा बन जाता है। मेरा ये मानना है, आपका बिल्कुल अलग हो सकता है, क्योंकि ग्रोथ नहीं है कंपनी के अंदर, है ना, नेट प्रॉफिट नहीं बढ़ा पा रही कंपनी, रेवेन्यूज ही बढ़ रहे हैं। राहुल राज जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं sir quant mid cap 75% return दे रहा है एक साल के अंदर, क्वांट स्मॉल कैप 66% दे रहा है एक साल के अंदर, तो रिस्क क्यों लेना है जब क्वांट मिड कैप का रिटर्न ज्यादा है? मेरे भाई सीन क्या है ना कि हमेशा हर चीज काम नहीं करती। देखो मैंने आपको इनिशियल लेवल पे क्या दिखाया, अगर आपने इस वीडियो को बहुत आसानी से देखा होगा तो आपने बहुत चीजें सीखी होंगी। जैसे स्मॉल कैप ने एक साल में 80% के रिटर्न दिए, फिर उसका 75% के रिटर्न चार साल में दिए। पहली पहली लर्निंग, इससे आपको क्या पता चला, बाइंग अच्छे लेवल पे स्मॉल कैप में हो आपके तो पैसा ज्यादा बनता है। दूसरी चीज, अगर आपने ऊपर खरीदा है तो उसको और ऊपर जाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। जब मिड कैप चला नहीं था ना लास्ट एक साल के अंदर क्वांट का, तो लोगों ने स्मॉल कैप में डाला, क्यों? उन्हें लग रहा था ऐसे ही चलता जाएगा, चाहे क्वांट का हो चाहे कोई भी और मिड कैप या small cap mutual fund क्यों ना हो, ठीक है। तो ये मेजर दिक्कत हुई है। तो क्वांट ने small cap, even small cap index ने बहुत अच्छे रिटर्न दिए थे अगर आप एक्स I R R की बात करोगे, लेकिन अगर आप सी ए जी आर की बात करोगे तो मिड कैप ने दिए हैं। मुझे ये लगता है आने वाले टाइम पे लार्ज कैप दे पाएगा। तो इसी वजह से मैं कहता हूँ ज़्यादा रिस्क लेकर के ज़्यादा रिटर्न निकालना फिर भी सही है, बट कम रिस्क लेकर के ज़्यादा रिटर्न निकालना, इसको आप रियल इन्वेस्टिंग स्ट्रेटेजी कहते हो कि भाई रिस्क एडजस्टेड रिटर्न ज़्यादा है। तो मेरे हिसाब से भाई लार्ज कैप के अंदर अपॉर्चुनिटी है और रिस्क एडजस्टेड रिटर्न मुझे सही लगते हैं कि मिड कैप या लार्ज कैप में मिल रहा है तो अच्छी बात है।
तो अगर आपको नहीं डालना तो बिल्कुल मत डालो, बिकॉज जब बाजार गिरता है, देखो प्रिपेयर आपको ना पहले से होना पड़ता है बाजार गिरने के लिए। ये शायद आपको सही ना लगे, लेकिन जब पीक पे होता है ना बाजार, लोग सबसे ज्यादा बुलिश होते हैं और वो टाइम होता है जब लोग ज्यादा गलतियां करते हैं। तो प्रिपरेशन हमेशा से होनी चाहिए फ्यूचर की, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि स्मॉल कैप ने पहले रिटर्न दे दिए, अब लास्ट एक साल का टाइम चेंज हो जाएगा, क्योंकि पहले देखते तो अप्रैल टू अप्रैल एक साल दिखता, अब देखोगे तो अब जून टू जून एक साल दिखेगा, इस वजह से। तो ऐसा कोई इशू नहीं है, तो टाइम टू टाइम की बात है। ऐसा नहीं है कि मिड कैप ने ज्यादा दिए, स्मॉल कैप ने ज्यादा दिए, सिचुएशन टू सिचुएशन है सर। ये कुछ क्वेश्चन है जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.